गरेलू उपाय में आप सभी का स्वागत है हाइट बढ़ाने में पेहत मददगार है यह फूड जी हाँ ऐसा कौन सा फूड है जो हाइट बढ़ाने में बहुत ही मददगार है अगर आपके बच्चे की हाइट आपके लिए चिंता का विशय बनी हुई है तो यह फिर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे की हाइट लंबी हो तो आप उसके खाने में सोयबीन एड़ करें सोयबीन चंक्स से भरपूर मातरा में प्रोटीन होता है जिससे हमारे शरीर में ऐसे टिशू बनते हैं जिसकी मदद से हाइट बढ़ती है यहां पढ़ें अब आगे आप कमेंट आगे हम आपको बताते हैं कि इस इस रेसिपी को बनाने में क्या-क्या सामागरी की ज़र्वरत है स्वया बीन एक कप कॉर्ण फ्लैक्स चार चमच हरी मिर्च का पेस्ट दो बड़ी चमच सोया सास चार बड़ी चमच प्याज एक बड़ा चमच हरा प्याज एक बड़ा चमच अधरक एक टुकला बारी कटा लसुन पांच कली बारिक कटी हुई टोमेटो सॉस दो बड़ा चमच शिमला मिर्च एक पीसा बारिक सिरका एक बड़ा चमच तेल एक बड़ा चमच नमक स्वाद के अनुशार इसको बनाने के जो विदिय हैं आपको बताने जा रहा है सोयबीन को 20 मिनिट तक पानी में भीगोने के बाद उसे निकाल कर निचोड़ ले एक पैन में सोयबीन, आधा चमच, नमक, एक चमच हरी मिर्च का पेश्ट और एक चमच कॉनफलेक्स डाल कर मिलाएं और उसे रख दें एक अन्य पैन में एक चमच तेल लेकर उसे गर्म करें और उसमें सोयबीन भूनने के बाद उसे निकाल कर अलग रख दें इसके बाद उसी पैन में कटा हुआ अधरक लेसुन हरी मिर्च का पेश्ट टमाटर सॉस प्याच डाल कर मिलाएं इसके बाद सोयबीन भी उसमें डाले और उसे भी मिलादे पैन में एक कप पानी डाले और उसे मिलादे इसके बाद कटी हुई शिमला मिर्च वेनिगर और स्वादर नुसार नमक मिलाएं और थोड़ी देर धीमी आज पर पकने दे जब ग्रेवी गाड़ी हो जाए तो गैस बंद कर ले मंचूरियन तयार है यह जो आपका स्वाइबीन का मंचूरियन है वो तयार हो गया है बस इसमें कटे हुए प्याच छड़क ले और इसे परोस दे तो दोस्तों आप भी जान गये होंगे कि हाइट बढ़ाने के लिए कौन सा फूड है जिसे खाने से हाइब बढ़ती है अगर आप भी अपने जीवन में या किसी बच्चे को यह देते हैं तो इसकी भी हाइट डिफनेट लिवर्ड ग्रोथ करेगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें अगर आप ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल देशीन उस घरेली उपाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तोना सब्सक्राइब कर ले और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेट कोई भी सवाल यह सुझा आप चल रहा हो तो कमेंट बास में लिखकर पूछन या बताना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमश्कार दोस्तों